जी नमस्कार आप सभी का स्वागत है तो आज की इस class में हम पढ़ने वाले differentiation की differentiation किसे कहते हैं उसे कैसे करते हैं तो चलिए आज अपना हम topic शुरू करते हैं So differentiation को पढ़ने से पहले सबसे पहले हम देखते हैं कि dependent variable और independent variable हम किसे कहते हैं तो say हमारे पास एक equation है y equals to x square plus x plus 1 So हमने क्या करा सबसे पहले x को रखा 1 तो हमारे y की value आती है 3 जब हमने x की value रखे 2 तो y की value आती है 7 और जब हमने x की value रखे 3 तो y की value आती है 13 So हम इसके नदर देख सकते हैं जैसे जैसे हम x की value change कर रहे हैं वैसे वैसे हमारे y की value भी change हो रही है इसका मतलब क्या है कि x की value की ही उपर y की value depend करती है So एक तरीके से हम कह सकते हैं कि x हमारा है independent variable और y हमारा है dependent Demandant means कि जो y है वो x के उपर depend करता है ठीक अब माल लिजे आप से पूछा जाए कि y x के awarding कितना change हो रहा है मतलब अगर मैं x को change करता हूँ तो y में कितना change आ रहा है इसी चीज को find करने के लिए हमारे पास एक काफी सुन्दर टेकनिक है जिसको हम कहते हैं differentiation differentiation calculus का part है calculus के दो part है differentiation और एक integration तो सबसे पहले आज हम differentiation के बारे में पढ़ने वाले हैं differentiation क्या है कैसे इसे करते हैं तो चलिए start करते हैं से अगर आपसे पूछा जाए कि y जो है x के according कितना change हो रहा है y जो है x के according कितना change हो रहा है तो इसे लिखा कैसे जाएगा सबसे पहले एक d लगाया उपर एक d लगाया नीचे अब उपर वाले d के साथ आपको वो लिखना है जिसको आप find करना चाते है कि change कौन हो रहा है हमारे इस case में find करना चाते है कि y कितना change हो रहा है और नीचे उसे लिखना है जिसके according change हो रहा है वो इस वाले case में हम चाते हैं कि y हम देख रहे है कितना change हो रहा है x के according so हम इसे कहेंगे differentiation of y with respect to x यानि इससे हमें क्या पता लगेगा कि y कितना change हो रहा है x के according so again I am repeating क्या अगर आपको check करना हो कि y x के according कितना change हो रहा है तो आप इसे कैसे लिखोगे उपर d, नीचे d इसका आपको check करना है नीचे उसे लिखना है जिसके according आपको check करना है यानि अगर हमें check करना है कि y कितना change हो रहा है x के according so हम क्या लिखेंगे उपर y और नीचे x अब इसे read कैसे करेंगे इसको read करेंगे differentiation of y with respect to x differentiation of y with respect to x तो इसको किस तरीके से बोला जाएगा differentiation of y with respect to x इसका मतलब है कि y कितना change हो रहा है x के according तो इसको करने के बहुत सारे तरीके हैं तो सबसे पहले हम common mistakes दिख लेते हैं जो बच्चे करते हैं तो अगर कहीं पर भी अगर ऐसा लिखा हो dy by dx इसका मतलब same y है कि हम निकालना चाहते हैं कि y कितना change हो रहा है x के according पर कुछ बच्चे क्या करेंगे इस d से d को काट दिया ऐसा नहीं करना है यह बिल्कुल गलत है यह सिर्फ लिखने का procedure है क्या कि आप उपर लिखा d नीचे लिखा आपने d उपर उसको लिखना है जिसको आपको check करना है कि कितना change हो रहा है और नीचे हमें वो लिखना है किसके according change हो रहा है अगर मान लिजे मुझे कुछ भी चीज़ check करनी हो कि x के according कितना change हो रही है तो कैसे लिखूंगा उपर d नीचे x तो उपर जो यह bracket बना हुआ है इसके नवस चीज़ को लिखना है जिसका आपको differentiation करना है किसकी respect में? x की respect में किसकी respect में? x की respect में जैसे अगर मान लिजे मुझे कोई चीज़ है मेरे पास z और मैं find करना चाहता हूँ कि z कितना change हो रहा है x के according यानि मुझे क्या करना पड़ेगा differentiation करना पड़ेगा with respect to x तो कैसे लिखा जाएगा इसको? सबसे पहले उपर लिखा d निचे लिखा किसके respect में करना है? x के respect में तो निचे लिखा dx उपर bracket में लिखना है z क्योंकि हम क्या find करना जाते है? कि z कितना change हो रहा है x के according तो ये तो था हमारा basic सा introduction कि differentiation हमें क्या बताता है? तो again हम थोड़ा से revise करते हैं कि differentiation हमें यही बताता है कि एक चीज, दूसरे चीज के according कितना change हो रही है तो इसके कुछ rules है basic formulas है हाला कि हमें इनकी derivation की फिलाल जरूरत नहीं है और ध्यान दीजेगा जो ये x की power n है यहाँ पर n क्या है? एक real number है n क्या है हमारा real number है तो जब भी आप किसी x की power n का differentiation करोगे तो उसका differentiation क्या होगा? n multiply x raise to power n minus 1 n multiply x raise to power n minus 1 so इसका इसका इसमें example करके देखते हैं power rule का से आपके पास दिया हुआ है x की power 3 कितना दिया हुआ है x की power 3 और आपको इसको बोला गया कि differentiation करो with respect to x तो कैसे करोगे? उपर d के साथ इसको लिखा और किसकी respect में करना है? x की respect में तो हम देख सकते हैं अगर मैं इस power rule से इसको match करूँ तो यहाँ पे हमें n कितना दिख रहा है? 3 के बराबर so n आ गया आगे और n में से 1 हो गया minus तो यह कितना आया? 3x square similarly एक और example ले लिजे से आपको बोला गया x की power 7 x की power 7 का differentiation करना है तो हम देख सकते हैं n हमारा कितना है 7 के बराबर तो इसको पहले लिख लेते हैं d के साथ लिखा किसके respect में करना है? x के respect में तो हम जानते हैं power आगे आजाएगी और एक power minus power कितनी है हमारी यहाँ पे? 7 और x की जो power 7 उनमें से 1 हमने minus b कर दिया कितना आ गया? 7x sorry 7x की power 6 again एक और example ले लो say x cube इसका भी differentiation करना है अब इसका differentiation करना है तो हमें साफ सर दिख रहा है x की power जो n है वो n कितना दिख रहा है हमें? 3 उसको differentiation करना है x की respect में तो कैसे करेंगे? यहाँ पे लिखा d अब उनमें लिखा dx तो क्या हो जाएगा? power आगे 3 आगया आगया और एक power minus यहनि 3 में से एक minus कर दिया तो कितना आगया? 3x square तो यह था हमारा basic सा power rule so जो हमारा next topic है वो है हमारा constant multiple rule constant multiple rule जैसे कि हम दे सकते हैं कि x की power n तो है यह हमारा वही पहले वाला x की power n है but इसके साथ हमने क्या कर रहा है? एक c से इसको multiply कर दिया c हमारा यहाँ पर क्या है? एक real constant है c हमारा यहाँ पर एक real number है एक real constant है तो हम देख सकते हैं कि जो c था इसमें जो constant multiple rule क्या कहता है? जब भी आप एक x की power n को c से multiply करोगे constant से multiply करोगे तो वो differentiation नहीं होगा उसका differentiation से भाहर आ जाएगा वो multiply में रगा रहेगा तो इस rule के according c तो आ गया बाहर अब अंदर क्या रहे गया? x की power n जिसका हमें differentiation करना है और इसका differentiation हम पहले ही कर चुके हैं जिसका power n का differentiation क्या था? n x की power n minus 1 तो मैंने क्या करा? जो ये x की power n है इसका differentiation उपर से हमने डिरेक्ट उठाकर यहाँ पर डाल दिया जो कि ये लिखा हुआ है तो इसका भी हम कोशन करके देख सकते हैं जैसे 7 x square 7 x square इसका भी differentiation हमें करना है with respect to x तो इस तरीके से इसको लिखा जाएगा हम देख सकते हैं यहाँ पर जो 7 है एक constant है यह साथ multiply में है तो 7 तो ले लिए हमने बाहर अंदर क्या रजाएगा differentiation में? x का square dx और x का square हम देख सकते हैं यह वापीस वैसा कब ऐसा बनी गया x की power n की तरह यहाँ पर हम देख सकते हैं जो हमारा कितना 2 है सो हम क्या करेंगे 7 लिखा रहेगा simply और 2 आगया आगे और एक power होगी कम तो कितना आया? 2 x की power 1 और 7 into 2 कितना हो जाएगा? 14 x एक और question ले लिजे आप से आपको दिया हुआ है यह 3 x cube 3 x cube इसका differentiation आपको करना है सो पहले लिखने का वही तरीका जिसको differentiation करना है वो उपर जिसके respect में करना है वो नीचे और हम देख सकते हैं यहाँ पर 3 क्या है? constant है 3 तो आगया बाहर अब अंदर क्या रहे जाएगा? x cube और यह x cube हमें फिर वैसे ही दिख रहा है x की power n और यहाँ पर n कितना हो गया हमारा? 3 के बराबर तो क्या हो जाएगा? 3 तो आया आगे और 3 में से एक हो गया minus तो कितना आया? 3 into 3 x square और 3 into 3 कितना हो जाएगा? 9 x square अब हम देखते हैं कि अगर माल लिजे आपको एक constant दिया हुआ तो constant का मतलब क्या है? जिसकी value change नहीं हो रही किसी चीच के लिए किसी situation में भी जैसे हमें बोला गया कि c हमारा एक constant है और हम इसका differentiation कर रहे है x के लिए तो ध्यान दिजेगा जब भी आप एक constant का differentiation करोगे तो वो हमेशा क्या आएगा? 0 ही आने वाला है देखो constant का differentiation 0 क्यों आता है? तो constant का differentiation 0 इसलिए आता है माल लीजे आप x की respect में किसी constant का differentiation ले रहे है इस बात का मतलब क्या है? कि आप check कर रहे हैं कि x के लिए जो हमारा constant value है वो change कितनी हो रही है तो एक बात बताए अगर वो constant है तो वो change क्यों होगा? अगर वो change ही नहीं हो रहा तो उसका भी differentiation कितना होना चीए? 0 होना चीए और चाहें तो आप इसको mathematical ऐसे भी prove कर सकते हैं जैसे यहाँ पे हमारा c लिखा हुआ है साथ में आप multiply में ले लिजे x की power 0 because x की power 0 क्या होता है? 1 और हम जानते हैं 1 को हम किसी भी number साथ multiply में ले सकते हैं ठीक? तो again क्या बन गया? एक constant multiple वाला case बन गया तो हमारा c बहार आ जाएगा और अंदर क्या रहा जाएगा? x की power 0 ठीक? यहाँ पे हमारा n कितना हो गया? 0 so c बहार रहा power आगे आगई और एक power हो गई minus अब आप दे सकते हैं पूरे से 0 multiply में तो इस पूरे की value कितनी हो जाएगी? 0 हो जाएगी तो ध्यान दिजेगा अगर किसी भी चीज का differentiation constant आता है तो आप सीधा-सीधा आपके mind में याना चीए वो चीज क्या है? वो चीज constant है अगर आप किसी भी चीज का differentiation देखते हैं कि वो constant आता है तो इसका मतलब है वो चीज क्या है? एक constant है तो हम आगे चलते हैं differentiation के ही अंदर माल लीजे आपको कुछ ऐसा दिया हुआ x square plus 2x plus 1 यह आपको दिया हुआ है अब इसके नदर तो आप दे सकते हैं कई सारी terms हैं तो इसको कैसे differentiation करेंगे? बड़ाई simple है सबसे पहले आप तो इसको differentiation गी तरह पहले लिखिए कि हम इसका differentiation करना है x के लिए तो x आया नीचे उसके बाद में हमें क्या करना है सबको अलग-अलग लिख देना है इस तरीके से वो सबका अलग-अलग differentiation करना है with respect to x तो हम दे सकते हैं यह क्या है? x की power n वाला case है तो इसका differentiation आया 2x यहाँ पे 2x क्या लिखा हुआ है? यह constant multiple वाला case है तो इसका differentiation आया 2 into 1 और यह तो constant है इसका differentiation क्या आया? 0 जो final answer होगा वो है हमारा 2x plus 2 एक और example ले लिजे से हमको दिया हुआ है x cube plus 3x plus 1 इसका differentiation करना है तो सबसे पहले differentiation इस तरीके से लिखा जाएगा बाद में सबका अलग-अलग कर दीजे अलग-अलग करने से क्या होगा? देखिए plus d1y dx अब इन सबका आपको differentiation करना है अलग-अलग करना है अलग-अलग जब इनका differentiation होगा तो क्या आएगा? x cube का differentiation कितना आया? 3x square 3x का differentiation कितना आया? 3 और 1 तो एक constant है तो 1 का जो यहाँ पे था constant था, उसका differentiation कितना आया? 0 तो यह जो आया है यह हमारा है final answer माल लीजे अब आपको trigonometric कोई चीज दी हुई है उसके differentiation करना है तो यहाँ पे कुछ basic से formula है जो क्या को सिर्फ यह requirement होगी physics के अंदर तो कुछ वो basic formula है like this अगर say आपको दिया हुआ है sin x differentiation आप करें with respect to x sin x का differentiation होता है cos x वैसे ही अगर आपके पास cos x है इसका differentiation करना है आपको with respect to x तो इसका differentiation होता है minus sin x अगर आपको 10 x का differentiation करना है तो इसका जो differentiation होकर आएगा वो है sec square x तो यह हमारे basic trigonometric formulas थे जो कि हमको physics के अंदर इस्तमाल होंगे अगर आपको further कोई formula चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं तो एक चीज और अगर हम differentiation पढ़ी रहे हैं तो maybe आपको differentiation क्या पता इस तरीके से भी आ सकता है जैसे यहाँ पे लिखा हो सकता है एकसी power floor plus 2x upon x cube यह हमाली जी हमको दिया हुआ है तो इसका differentiation कैसे करेंगे बड़ा ही simple है अब सबसे पहले क्या करिए इसको break कर लीजे इसके fraction को break कर लीजे break किस तरीके से करेंगे कुछ इस तरीके से x की power 4 upon x cube plus 2x upon x cube ठीक तो आप क्या करेंगे अब आप देख सकते हैं यह उपर जाएगा power minus हो जाएगी x की power 4 minus 3 plus में यह भी उपर जाएगा power minus हो जाएगी 2 x उसकी power 1 है तो 1 में से minus हो जाएगा 3 तो अपने पास क्या आ गया x की power 1 plus में 2 x की power minus 2 अब इसका differentiation करना है अगर अब हम जब हम इसे differentiation करना है तो किस तरीके से लिखेंगे इदर d लगाया इदर bracket 1 और अब उन में dx और हम देख सकते हैं अब यह जो हमारी terms हैं कितनी हैं दो terms हैं एक x की power 1 और एक 2 x की power minus 2 तो इसको अलग-अलग करके लिख देगे यहाँ पर लिखा पहले dx के लिए जिसकी power कितनी है 1 है और यहाँ पर दूसरा इसके लिए 2 x की power minus 2 के लिए अब इसका differentiation करते हैं power इसकी 1 है तो हम देख सकते हैं power आ जाएगी आगे और एक power minus plus 2 है constant multiple वाला case है 2 तो आ गया बाहर अंदर क्यार जाएगा x की power minus 2 upon में dx फिर इसकी power तो होगी 0 यानि x की power 0 यहाँ पर 2 और अंदर आ जाएगा power आगे और एक power minus में power आगे और 2 में से भी एक power minus में तो क्या आया हमारा x की power 0 तो क्या हो जाएगा 1 plus में 2 और यहां पर क्या आया, minus 2, वो इधर क्या आजाएगा, x की पावर, minus 3, तो 1 into 1 तो 1 ही आजाएगा, और 2 into minus 2, कितना आजाएगा, तो दुबारा लिख लेते हैं, 1 into 1, 1, और 2 into minus 2, minus 4, और यह अपना x की पावर minus 3 है, हम चाहे तो इसको नीचे ले जाएगे, तो यह पावर हो आंसर,